Hey guys, welcome back to a new video. Well, Realme 8 Pro के अंदर Realme UI 3.0 के जो Early Access की अप्लिकेशन थी, वो कुछ टाइम के लिए ओपन हुई थी और काफी सारी उसर ने अप्लाई भी कर दिया था. Well, Gene Users की Early Access की अप्लिकेशन अप्लिकेशन अप्रूव हो गई, उन सब को जो अप्डेट है C.09 का वो देखने को मिल चुका है. Finally, हमें भी Realme UI 3.0 का जो अप्डेट है, वो देखने को मिल चुका है Realme 8 Pro के अंदर. तो आज की इस वीडियो में इसी अप्लेट के फीचर्स के वारे में बात करेंगे. Well, कौन कौन से नए फीचर्स आपको देखने को मलते हैं, क्या AOD कस्टमाइजेशन का फीचर एड़ हुआ की नहीं हुआ. वैस जो भी आप लोगों के डाउट्स थे और इस अप्डेट के फीचर्स हैं, वो सब आज की इस वीडियो में क्लियर कर देंगे. तो overall वीडियो काफी interesting होगी, इस टैप की वीडियो अगर आप लोगों को फीचर में और चाहिए, तो नीचे आप लोगों को लाकर का बटन देखने को मिलेगा, सबस्क्राइब कर लेना, इसी के साथ बेल आइकन को आप लोगो और पर प्रेस कर सकते हो. So, let's begin! इसी के साथ बात की जाए, चेंज लोग के बारे में, तो Realme UI 3.0 एंड एंड टोलर के जितने भी नए features हैं, वो आप लोगों को update लोग के अंदर देखने को मिलेगे, अब दोस्तों बात की जाए, सबसे पहले changes के बारे में, तो वो आपको देखने को मिलेगा, home screen and theme के design के अ अब दोस्तों बात की जाए, अगले changes के वारे में, तो वो आप लोगों को देखने को मलता है, notification panel के अंदर, वैल Realme UI 3.0 में कुछ step का जो notification panel है, वो आपको देखने को मिलेगा, उपर आप लोगों को 3 option देखने को मिलेगे, multi user and edit error setting का, साथ में आप लोगों को left side में जो clock है, काफी अच्छी तरीके से modify की गई है, इसी के साथ आप लोगों को media output को option में देखने को मिल जाएगा, यानि कि आपके device के साथ जो भी media के devices connect होंगे, उनके वारे में भी जो information है, वो आपको देखने को मिल जाएगी, इसी के साथ अगर आप लोगों को इसको edit करना है, किसी भ आप लोगों को notification panel की clean look जो है, वो देखने को मल जाती है, दोस्तों बात की जाए अगले feature या changes के वारे में, तो वो आप लोगों को देखने को मलता है privacy के section में, वैल realme UI 3.0 के अंदर आप लोगो privacy dashboard and permission manager के जो feature है, वो भी देखने को मिलेंगे, वैल permission manager के features के अंदर आपको camera access and microphone का जो access है, वो देखने को मल जाता है, वैल जिस भी applications को अगर आप लोगो ने camera का या microphone का access provide नहीं करवाना है, simply आप लोग notification panel से ही camera and microphone का जो access है, उसको close या open कर सकते हो, अब दोस्तों बात की जाए special feature के वारे में, तो realme UI 3.0 के अंदर आप लोगो special feature का जो section है, वो देखन को मल जाता है, इसके अंदर आप लोगों को QC launch, flexible window, smart sidebar, simple mode and kid space के जो feature है, वो देखने को मल जाते है, QC launch के अंदर आप लोगों ने जैसे अपने वालफोन को unlock करोगे fingerprint से, तो automatically जो भी application आप लोगों ने set की होगी QC launch के अंदर, वो सबसे वेले आपको देखने को मिल जाए अब दोस्तों बात की जाए, password and security के section के वारे में, तो realme UI 3.0 के अंदर कुछ step का password and security का section है, realme 8 pro में आपको देखने को मिलेगा, वेल आप लोगों को lock screen, password, face, fingerprint and privacy, dashboard का अलग से आप लोगों को एक section देखने को मिलता है, और साथ में आप लोगों को system security का भी एक tab अलग से दे जादा ध्यान दिया गया है, तो बात की जाए, अगले changes या feature के वारे में, तो वो आपको देखने को मिलते हैं, battery के section में, well realme UI 3.0 के अंदर आप लोगों का जो battery का section है, उसको बिल्कुल नया UI provide करवा दिया गया है, और आप लोगों को यहाँ पर power saving mode, super power saving mode, और साथ में जो बारे में जो consumption है, उसको जानना काफी आसान आपको देखने को मलता है, और advanced settings के अंदर आप लोगों को battery training को रोकने के लिए, और भी जो features हैं, वो देखने को मिल जाएंगे, लेकिन जो interface है, मुझे काफी पसंद आया, realme UI 3.0 के battery section का, अब दोस्तों बात की जाए, realme UI 3.0 के display के feature के वारे में, तो realme UI 3.0 के अंदर आप लोगो video color enhancer, इसी के साथ video image sharpener का जो option है, वो देखने को मिल जाएंगे, वो इन दोनों features को use करने के बाद, आप लोगों के display की जो color saturation और उसकी quality है, वो थोड़ी सी improve आपको देखने को मिलेंगी, आपको जो colors हैं, वो थोड़ी ज इसको expand करोगे, कुछ step के features आप लोगो देखने को मिलेगे, media ring notification and alarm के, और इसी के साथ अगर आप लोगो इसको setting के अंदर ओपर करना है, तो setting का जो shortcut है, वो भी आपको देखने को मिल जाएगा, बात की जाए, इसके interface के वारे में, तो minimum elastic ये look है, वो आप लोगों को देखने को मिलेगी, अब दूस्तों बात की जाए, realme UI 3.0 के camera feature के वारे में, तो कुछ इस step का जो camera interface है, realme UI 3.0 के अंदर आपको देखने को मिलेगा, वैल उपर आप लोगों को AI, HDR, flash और screen को rotate करने के जो option है, वो देखने को मिल जाएंगे, नीचे आप लोगों को camera modes देखने को मिल हैं, और बीच में आप लोगों को in zoom and zoom out के जो option है, वो देखने को मिल जाएंगे, साथ में आप लोगो Google Lens का support भी देखने को मिलेगा, इसी के साथ वीडियो के section में, आप लोगों को 60fps और 30fps, 1080p, 4K video recording का support भी देखने को मिलेगा, and ultra standby mode भी देखने को मिल जाता है, इससे आपको camera application जैसे oneplus के devices में देखने को मिलती है, वैसी आप लोगों को realme UI 3.0 के अंदर देखने को मिलेगी, अब इसी के साथ दोस्तों realme UI 3.0 के अंदर आप लोगों को power menu को भी customize करने के जो option है, वो देखने को मिल जाएंगे, कुछ step का power menu आपको देखने को मिलेगा, सबसे आपको emergency, फिर restart, फिर आपको power off and फिर lock screen के जो option है, वो देखने को मिल जाएंगे, और इसका जो interface है realme UI 2.0 के power menu से बिलकुल different आपको देखने को मिलेगा, अब दुस्तों बात किये जाए realme UI 3.0 के gaming feature के वारे में, तो आप लोगो realme UI 3.0 के अंदर जो नया game space है, games के नाम से वो देखने को मिल जाएगा, विल जैसे आप लोग इसको open करोगे, आपके सामने कुछ permissions आएगी, उनसा ही permission को आप लोगोंने unlock कर देना है, उपर आप लोगों को my games देखने को मिलेगा, और नीचे आप लोगों को my games and explore का जो section है, वो देखने को मिल जाता है, my games के अंदर आ आप लोगो screen recording, touch optimization, system status, voice changer and orientation lock के जो feature है, वो देखने को मिल जाते हैं, इसी के साथ आप लोग इसको अपने हिसाब से edit भी कर सकते हो, अगर आप लोगो voice changer का feature use करें तो finally आप लोगो voice changer का feature है, free में permanently देखने को मिल जाएगा, realme UI 3.0 के अंदर, इसी के साथ जैसे आप लोग system status को on करोगे, उपर आप लोगो FPS, GPU and CPU के जो feature हैं, वो देखने को मिल जाएगे, और आप लोगो ये live देखने को मिलते हैं, वेल, जब भी आप लोग gameplay करोगे और इस features को on कर दोगे, तो उपर आप लोगो live जो FPS, GPU and CPU के features हैं, वो देखने को मिल जाएगे, जिससे gameplay को record करने मे काफी अच्छी मदद मिलती है और साथ में कितने IPS आपको देखने को मिलते हैं गेमपले के दुरान वो भी आप लोग बिल्कूल आसानी से देख सकते हो दुस्तों सबसे पहले बात की जाए क्या इस अपडेट के अंदर आप लोगों को Realme 8 Pro में AOD कस्टमाजेशन का सपोर्ट देखने को मिला की नहीं मिला तो फाइनली अगर आप लोग परस्टमाजेशन का सेक्षन देखें तो अभी भी आप लोगों को AOD कस्टमाजेशन का जो सपोर्ट है Realme 8 Pro के अंदर देखने को नहीं मिला है विल काफी सार यूजर बेट कर रहे थे कि Realme 8 Pro में Realme UI 3.0 के अंदर AOD कस्टमाजेशन मिलेगा लेकिन फाइनली Realme 8 Pro में Realme UI 3.0 के अंदर आपको AOD कस्टमाजेशन का सपोर्ट देखने को नहीं मिला आपको नॉर्मल सी ब्लैक अंद भाइट जो डिस्पले है AOD वो देखने को मिलती है अब दोस्तो इसी के साथ Realme 8 Pro में आप लोगों को Realme UI 3.0 में जो सिस्टम एप्लिकेशन है वो भी अप्डेटेट देखने को मिलेगी वेल आप लोगों को फोन मेंजर एप्लिकेशन का जो नया इंटरफेस है वो देखने को मिल जाएगा लेकिन अभी भी आप लोगों को यहाँ पर जो में में फीचर है वो देखने को मिल जाते है और finally आप लोगों को clean up storage and virus scan के जो feature है वो भी आप लोगों को phone manager के अंदर देखने को मिल जाएगा इसी के साथ आप लोगों को my file जो file manager है उसका नाम change करके my files कर दिया है और इसका भी आपको जो नया interface है वो देखने को मिलेगा इसी के साथ बहुत सारी system application के updates भी आप लोगों को realme UI 3.0 के update के अंदर देखने को मिली है अब दोस्तों ये तो बात हो गई realme UI 3.0 के update के वारे में वैल जो आप लोगों को realme 8 pro के अंदर देखने को मिला था c.09 का वैल जो भी features नए add हुए थे सब कुछ मैंने आपके साथ share कर दिया अगर आपको वीडियो पसंद रहे तो वीडियो को like कर देना और नीचे आप लोगो लाकर का button देखने को मिलेगा आप लोग चैनल को भी subscribe कर सकते हो वल मैं मिलूँगा आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइट टिक्टेया